हेलो एवरीवन, अगर आप दसवीं और बारहवीं की परीक्षा देने जा रहे हैं तो एक बार इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना, क्योंकि यहाँ पर है आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़। और अगर आपको न्यूज़ अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि यहाँ पर पढ़ाए जाते हैं दसवीं और बारहवीं के पूरे कोर्स, वो भी बहुत बेहतर तरीके से। और अभी C B S E twelfth के जो एग्ज़ाम आने वाले हैं उसके लिए भी यहाँ पर मैथमेटिक्स की क्लासेस चालू हो चुकी हैं। इसके बाद और भी क्लासेस आपको दी जाएंगी। तो स्टार्ट करते हैं, क्या है खबर दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए। देखिए, यहाँ पर MP board परीक्षा जो है वो यहाँ पर आगे बढ़ाने का यहाँ पर शिक्षा मंत्री जो हैं उन्होंने बोला है। और क्या बोला है, पूरी न्यूज़ क्या है ध्यान से समझिए। MP board exam 2021 news, Bhopal नई दुनिया की न्यूज़ है। माध्यमिक शिक्षा मंडल की दसवीं व बारहवीं की बोर्ड परीक्षा कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रभाव के कारण अब एक माह अब एक माह देरी से होगी। अब ये परीक्षाएं जून में होने की संभावना, ये एक महत्वपूर्ण आपके लिए जानकारी होगी कि अब ये परीक्षाएं जून में होने की संभावना। सोमवार को कहा कि दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा तीस अप्रैल से किसी भी हाल में होना संभव नहीं है। अब यह परीक्षा जून में होने की संभावना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप सभी के लिए। अब ये परीक्षाएं जून में होंगी और ये खबर बिल्कुल कंफर्म है, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर पूरा रिसर्च करने के बाद ही मैं, मैं आपको ये न्यूज़ बता रहा हूँ। तो आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और यहाँ पर जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने ऐसा बोला है, तो ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इसके अलावा जो प्रैक्टिकल परीक्षाएं थीं वो भी आगे बढ़ा दी गई हैं, जैसे प्रोजेक्ट वर्क के आधार पर होगा। इसके बाद दसवीं और बारहवीं की प्रायोगिक परीक्षा में भी आ, उनको भी आगे बढ़ा दिया गया। तो इसके अलावा और भी न्यूज़ है आप सबके लिए, जैसे यहाँ पर हिंदी न्यूज़ एटीन ने जो न्यूज़ डाली है वो यही है कि MP board exam 2021 Madhya Pradesh में दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा रद्द, अब जानिए कब होंगी। तो वही यहाँ पर भी यही बात बोली कि भाई जून में होने वाली हैं ये परीक्षाएं, और ये कहीं ना कहीं कोरोना के कारण यहाँ पर स्थगित कर दी गई, क्योंकि भारी बुरे तरीके से यहाँ पर कोरोना जो है प्रभावित हो रहा है, जिसकी वजह से बच्चों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखने के बाद यहाँ पर ये ऐसा शिक्षा मंत्री ने बोला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप सभी के लिए। इसके अलावा आप दूसरी न्यूज़, यहाँ पर दूसरा जो न्यूज़ चैनल है उसने भी यहाँ पर ये न्यूज़ डाल दी है, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो सकती है। Madhya Pradesh माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कक्षा दसवीं बारहवीं के लिए यहाँ पर टाल दिए, आगे बढ़ा दिए, और आपको MP board दसवीं बारहवीं परीक्षा जो तीस अप्रैल से शुरू होनी थी, अब एमपी स्कूल एजुकेशन विभाग जल्द ही नई तारीखों की घोषणा करेगा। टाइम्स ऑफ इंडिया की वेबसाइट में छपी खबर के अनुसार स्कूल एजुकेशन मंत्री Inder Singh Parmar ने उन्हें जानकारी दी है कि परीक्षा अब तीस मई के बाद बाद आयोजित की जाएगी। तो my dear aspirant, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। और मैं आपको बता देता हूँ, दसवीं और बारहवीं का जो पूरा मैथमेटिक्स है वो मैं यहाँ पर BHARAT EDUCATION में करवाने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल को ज्वाइन करते हैं और आगे अगर आपको अपडेट न्यूज़ चाहिए, बिल्कुल करंट में जो न्यूज़ चल रही है वो चाहिए, MP board से संबंधित या बीए, बीकॉम, बीएससी यूनिवर्सिटी से संबंधित या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम संबंधित, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लाइक कर देना और शेयर कर देना सभी बच्चों को, ताकि सबको ये न्यूज़ पता चल जाए। Thank you very much.